इस बीच एक एहम खबर पंजाब पर इस वक्त की पहली बड़ी खबर कि राश्पती शासन की सिफारिश कर सकते हैं कैप्टन अमरिंदर सिंग समर्थन नहीं मिला तो राश्पती शासन की मांग कर सकते हैं कैप्टन अमरिंदर सिंग ये कैप्टन अमरिंदर सिंग ने दरसल बड़ा दाव चला है हवा का रुख भापने के बाद समर्थन नहीं मिला तो राजपती शासन की डिमांड कर सकते हैं कैप्टन अमरिंदर सिंग विधान सबाब भंक करने की सिफारिश कर सकते हैं और थोड़ी देर पहले टीवी नाइन भारत पर्ष ने ये खबर ब्रेक की थी और अब उसके बाद की जानकारी भी हमने आपको दी कि किस तरह से कैप्टन अमरिंदर सिंग ने राजपाल से मुलाकात का वक्त मांगा है हमारे साथ राहुल सिना हमारे सयोगी इस वक्त जुड़ रहे हैं राहुल कैप्टन और सिद्धू की ये जंग एक वक्त ऐसा लग रहा था मानो कॉंग्रेस पार्टी ने आला कमान ने इसका सलूशन ढून लिया है सिद्धू को पंजाब कॉंग्रेस की कमान सौप कर लेकिन आज ना सिर्फ सिद्धू अपना दम दिखाते हुए नजर आ रहे हैं बलकि विधान सभा भंग करने की नौबत आ गई है ये सित्धी है आज जो तस्वीर सामने आ रही है कि वो कॉंग्रेस पार्टी के साथ है कॉंग्रिस आला कमान के साथ है यानि दिल्ली से जो संदेश दिया जा रहा है वो उसके साथ में और इस वक्त कैप्टेन अमरिंदर सिंग अकेले पड़ गए शायद उन्होंने के सोचा भी नहीं होगा कि इस तरीके के हालात पैदा होंगे तो मुझे लगता है कि आज सिद्धू से ज़ादा जो आपने संतुष्टी है या जो ज़ादा कह सकते हैं कि कम सिक्र करने वाली बात है वो यहां के हाई कमान के लिए होगी कि जो बात उनकी देजरिये पंजाब तक पहुँचाने की कोशिश की जा रही थी वो बात पहुँची है पार्टी हाई कमान के फैसले को उसी तरीके से लिया जा रहा है जिस तरीके से वो यहां पे पहुचाना चाते है यह बड़ी बात है राहूल और निश्चित तोर पर यह बड़ा पॉइंटर है जिसका जिक्र आपने किया क्योंकि कॉंग्रिस आला कमान सिद्दू गुट के साथ खड़ा हुआ नजर आ रहा है और सिद्दू गुट का दबदबा साफ तोर पर नजर आ रहा है मैं इस पर आप से बात करूँगा मोहित के पास लगता है कुछ और जानकारी है मोहित बताएं देखें कैप्टेन अबरिंदर सिंग अपने फार्माउस से निकल चुके है और उनके साथ पूरा उनका लाव लशकर इस वक्त मौझूद है माना जा रहा है कैप्टेन अबरिंदर सिंग यहां अपने सरकारी निवास पर आ सकते हैं कि यहां पर आप देखिए C.M. Security जो है वो सड़क पर पूरी तरह से अलट हो गई है यह चंडिगर के सेक्टर 2 का सरकारी निवास है और यहां पर कैप्टेन के आने की सूचना मिलने के बाद देखिए कुछ विधायक और कुछ मंतरी भी आ रहे हैं लगातार गाड़ियों के आने का सलसला शुरू हुआ है लेकिन जो कैप्टेन का कद है पंजाब कॉंग्रस में उतनी संख्या यहां पर नहीं है यह बात शायद कैप्टेन को भी पता है इसी वज़े से सोच समझ कर पूरी तैयारी के साथ वो निकलें अपने घर अपने फामाउस से और यहां पर सरकारी निवास पर आएंगे आप देखें सीएम सीक्योर्टी पूरी तरसे अलर्ट हो गई है क्योंकि कैप्टेन के आने का शायद यहां पर इनको मैसिज आ चुका है और उसके बाद माना जा रहा है कि चार बज़े तक कैप्टेन अबरिंदर सिंग यहां पर रुकेंगे उसके बाद वो राज्येपाल के पास जाएंगे तो क्या पूरी कैबिनेट एक साथ इस्तीफा देगी या फिर कैप्टेन अबरिंदर सिंग कैबिनेट भंक करने की वहां पर सिपारिश कर देंगे यह देखने वाली बात होगी लेकिन संख्या के नाम पर इस वक्त कैप्टन अमरिंदर सिंग काफी पीछे चल रहे हैं और अपसे थोड़ी देर में यहाँ पर अपने सरकारी निवास पर वो पहुंचेंगे उसके लिए यहाँ पर पूरी तेयारिया है उनके आने का इंतजार किया जा रहा है बिलकुल बिलकुल मोहित और ये शाम पांच बजे विधायक दल की मीटिंग में क्या होने वाला है नवजोस सिंग सिद्धू के जो प्रिंसिपल स्ट्रेटिजिक अडवाइजर है मुहम्मद मुस्तफा उन्होंने ट्वीट किया वो ये कह रहे हैं कि हमें दुख है कि कॉंग मंत्री का चैरा बदला जाए तो एक तरह से सब कुछ वो साफ कर रहे हैं खुद ही कि होने क्या वाला है विधायक दल की मीटिंग में मौहित देखे इस पूरे मामले में नवजोत सिंग सिद्धू ने बड़ी ही समझदारी के साथ कैप्टन के खिलाब पहले वो थोड़े से मुखर रहे लेकिन जब उनको पंजाब कॉंग्रेस सद्यक्ष बनाया गया तो वो चुप हो गए उनसे कोई भी सवाल कैप्टन के स्टेट अगर कैप्टन अबिंदर सिंग के चहरे पर 2022 का विधान सबा चुनाव लड़ना ही नहीं चाता इस तरह के बयान वो दे रहे थे लेकिन सिद्धू पूरी तरह से खामोश थे फिक्र आपकी सुमवार से शुकरवार रात नौ बजे सिर्फ टीवी नाइन भारत वर्ष पर